सो हे गाइस, आज की ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का दिल से दिल से दिल से स्वागत है। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Realme Narzo 30 Pro 5G के ExtremeGamingTest के बारे में। जी गाइस, हम इसकी ExtremeGamingTest करने वाले यूजिंग GFX tool. हम इसे 60 FPS में पुश करेंगे और जानेंगे कि इसमें आपको किस तरीके की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी और क्या इस फोन को आपको gaming के लिए कंसिडर करना भी चाहिए या नहीं, और अगर करना चाहिए तो भाई यहाँ पे आपको 60 FPS में किस तरीके की परफॉर्मेंस प्रोवाइड करके देता है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। ऊपर से हम इसकी हीटिंग भी टेस्ट करने वाले हैं, तो इसी कारण से वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी तरीके हमारी आज के अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो भाई लाइक शेयर कर दो, नए हो तो Subscribe करके ही जाना, क्योंकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए इस बात को साइड पे आ जाते हैं हमारे पॉइंट पे। सबसे पहले हम बात करते हैं Realme Narzo 30 Pro 5G के कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो अभी आप देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन को, मैं इनको डिटेल में एक्सप्लेन करके आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करूंगा, लेकिन फिर भी बात करें तो इसके कुछ अदर फीचर के बारे में, जैसे कि इसके सेंसर्स। तो यहाँ पे आपको सारे के सारे सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, including physical gyroscope, side mounted fingerprint sensor भी देखने को मिल जाएगा। जायरोस्कोप में कोई भी डिले आपको देखने को नहीं मिलता है। और डिस्प्ले की फीचर की बात करें तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट, वन एटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट एंड ऊपर से ये आईपीएस डिस्प्ले भी आपको देखने को मिलता है, वो भी एफ एच डी प्लस वाला। Specification wise and overall look में ये फोन आपको किसी भी तरीके से डिसअपॉइंट नहीं करता। लेकिन आज की वीडियो में हम तो इसकी ExtremeGamingTest के बारे में बात करने वाले हैं। तो लिटरली हम इसमें टेस्ट करने वाले pubg mobile कोरियन को, और pubg mobile कोरियन में यहाँ पे आपको जो बाय डिफॉल्ट ग्राफिक्स देखने को मिलती है वो स्मूथ में अल्ट्रा देखने को मिलती है, लेकिन यूजिंग GFX tool हमने इसे पुश किया स्मूथ एंड एक्सट्रीम। और स्मूथ एंड एक्सट्रीम की गेम प्ले की बात करते हैं, यानी कि परफॉर्मेंस की बात करते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूंगा इसके ऐप आपको देखने को मिलता है मीडियाटेक का डिमेंसिटी 800U, जो कि एक octa core and 5G processor है। आप एक ही टाइम पर दो 5G SIM इसमें यूज कर सकते हैं, जो कि इसका एक प्लस पॉइंट डेफिनेटली है। और गाइस मैंने पहले इसकी gaming रिव्यू के बारे में वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने इसके बाय डिफॉल्ट ग्राफिक्स की परफॉर्मेंस के बारे में बताया था, जिसमें ये 40 FPS बहुत ही मक्खन तरीके से हैंडल करके रखता है। लेकिन 60 FPS की बात करते हैं तो लिटरली गाइस मैं बता दूं कि आप आपको 60 FPS में उतनी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलती है। तो फिर कैसी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलती है वो तो हम आगे डिस्कस करेंगे ही। तो लिटरली सबसे पहले हम बात करते हैं टीडीएम के बारे में। तो टीडीएम में 60 FPS में ये फोन बहुत हद तक 45 से लेकर 55 FPS के बीच में फ्लक्चुएट करता है। यहाँ पे आपको कांस्टेंट 60 FPS देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। अच्छी बात यह कि यहाँ पे आपको कोई भी लैग वाला इशू देखने को नहीं मिलेगा, ग्राफिक्स भी काफी अच्छे निकल के आते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको स्टेबल FPS बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। टीडीएम में तो ये 45 से लेकर 55 के बीच में फ्लक्चुएट करता है, यानी कि इरेगुलर FPS यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। बात करते हैं इरेंगल के बारे में, तो वहाँ पे ये बहुत अच्छा 40 से लेकर 50 के बीच में FPS प्रोवाइड करके देता है, और नॉर्मल सिचुएशन में इसके FPS जो वो 50 से लेकर 55 के बीच में फ्लक्चुएट करते हैं। वहाँ पे भी आपको कांस्टेंट 60 FPS ही प्रोवाइड करके नहीं देता है। और रही बात करते हैं सैनॉक के बूट कैंप के बारे में, यानी कि असली टेस्ट के बारे में, तो वहाँ पे इसके FPS बहुत ही ज़्यादा तगड़े तरीके से ड्रॉप जाते हैं। लिटरली अगर आप प्लेन से जंप करेंगे तो उस टाइम इसके जो FPS है वो 27 तक चले जाते हैं, एक सेकंड के लिए ही सही, लेकिन वो 27 तक टच कर देते हैं। और जैसे जैसे अगर आप लैंडिंग करते जाओगे तो वो 37 तक इसके FPS आ जाते हैं। और रही बात करते हैं इंटेंस सिचुएशन के बारे में, जैसे कि सपोज टू बी अगर आप क्लोज रेंज में फाइट ले रहे हो और आपके सराउंडिंग में बहुत सारे एनिमीज हैं, उस टाइम पे तो इसके FPS भाई 40 FPS से लेकर 50 के बीच में फ्लक्चुएट करते हैं और मोस्टली इसकी जो FPS है वो 40 और 45 के बीच में ही रहते हैं। जैसे जैसे एनिमीज खत्म होते जाती है तो इसके FPS जब वो 40 से लेकर 50 के बीच में नॉर्मल आते जाते हैं। एक आधी बार इस FPS जब वो 53 54 तक भी जाते हैं, लेकिन वहाँ पे भी आपको कांस्टेंट 60 FPS provide करके नहीं देता है। तो मैं आपको अगर इन शॉर्ट बताऊँ तो यहाँ पे आपको जो बाय डिफॉल्ट ग्राफिक्स देखने को मिलती है स्मूदर अल्ट्रा, उसके कंपेरिजन में 60 FPS के गेम प्ले में वहाँ पे आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। स्लाइटली आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा 40 FPS के कंपेरिजन में। आप इसमें 45 FPS बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे आपको 45 FPS की गेम प्ले बिल्कुल डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे आपको प्रॉपर 60 FPS की गेम प्ले बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। इसका मतलब यही निकल के आता है कि आप इस फोन को अगर खरीदते हैं तो आप इसमें 40 FPS में बहुत तगड़े तरीके से gaming कर पाएंगे, लेकिन 60 FPS में आप उतनी अच्छे तरीके से gaming बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। और बात करते हैं इसकी हीटिंग के बारे में, तो लिटरली एक घंटे के gaming के बाद में इसमें जो मैक्सिमम टेम्परेचर गया है वो गया है आगे के साइड में 41 डिग्री एंड पीछे के साइड में गया है 43 डिग्री सेल्सियस। तो जी हाँ, ये थोड़ा सा ओवर हीट हुआ है, ऐसा नहीं कि एकदम एक्सट्रीम ओवर हीट हुआ है, फिर भी यहाँ पे आपको थोड़ा हीटिंग वाला इशू देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस की बात करते हैं, 40 FPS को ये बिल्कुल मक्खन तरीके से हैंडल कर सकता है और 60 FPS की गेम प्ले में आप 40 से लेकर 45 FPS के बीच में बिल्कुल एक्सपेक्ट तो कर ही सकते हैं इस फोन के साथ में। वैसे यहाँ पे आपको 20 लेवल की gaming बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। तो गाइस अगर इस फोन को आप कंसिडर करते हैं तो आप डेफिनेटली इसमें 40 से लेकर 45 FPS की गेम प्ले कर पाएंगे यूजिंग GFX tool, लेकिन इसमें आप 20 लेवल की 60 FPS की गेम प्ले बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। बाकी गाइस आप सभी का क्या ओपिनियन है इस स्मार्टफोन के बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो यार, लाइक करो यार, शेयर करो और हाँ गाइस हमारे चैनल को Subscribe करके ही जाना, क्योंकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day.